जब घड़ी का कांटा करता है चार बजे का इशारा तो खबरों से हाई हो जाता है पारा। क्यों? क्योंकि चार बजे हम चक्रव्यूह के साथ आपके सामने पेश होते हैं और चार ऐसे लोगों को चक्रव्यूह के चक्र में फंसाते हैं जिनकी पोल पट्टी सुनकर हर कोई हैरान हो जाए। नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। आज चक्रव्यूह के चक्र में फंसे हैं Asaduddin Owaisi, आतंकी Goldie Brar, दो गौ तस्कर और एक दबंग प्रधान। इन सभी का सारा काला चिट्ठा आपके सामने खोलते हैं और एक एक करके इनकी करतूतें आपको बताते हैं। Ram Mandir पर Owaisi का विवादित बयान, आतंकी पर PM Modi का तगड़ा एक्शन, गौ तस्करों का मिला विदेशों में नेटवर्क, दबंग प्रधान ने बीजेपी नेता पर किया हमला। पहली खबर की शुरुआत Ram Mandir को लेकर Owaisi के सीने में लगी आग के साथ। Ram Mandir का स्वरूप जैसे जैसे उभर रहा है वैसे वैसे विपक्षियों की नींद हराम हो रही है। जहां अयोध्या में भगवान रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की तैयारियों के बीच AIMIM नेता Asaduddin Owaisi अपने विवादित बयान को लेकर चर्चा में आ गए हैं। Owaisi ने एक जनसभा को संबोधित करते हुए युवाओं से अपील की है कि वो मस्जिद को आबाद रखें, कहीं ऐसा ना हो कि मस्जिदें हमसे छीन ली जाए। आपको बता दें कि Asaduddin Owaisi ने यह भड़काऊ बयान उस वक्त दिया जब वो एक जनसभा को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने युवाओं से अपील करते हुए कहा कि नौजवानों, मस्जिद को आबाद रखो, हमारी मस्जिदें हमसे छीन ली गई। नौजवानों, तुमसे मैं कह रहा हूँ, वहाँ पर क्या हो रहा है ये सब आप देख रहे हो। नौजवानों, क्या तुम्हारे हमारे दिलों में तकलीफ नहीं होती? कहीं ऐसा ना हो कि मस्जिदें हमसे छीन ली जाएं। अपनी बौखलाहट को दिखाते हुए Owaisi ने आगे कहा कि जहां पर हमने 500 साल बैठकर कुरान करीम का जिक्र किया हो, आज वो जगह हमारे हाथ में नहीं है। नौजवानों, क्यों तुमको नहीं दिख रहा कि तीन चार और मस्जिदों को लेकर साजिश हो रही है? इसमें दिल्ली की सुनहरी मस्जिद भी शामिल है। ये जो ताकतें हैं तुम्हारे दिल से इत्तेहाद को निकालना चाहते हैं। उन्होंने आगे कहा, आज का नौजवान जो कल का बूढ़ा होगा वो अपने दिमाग को आगे रखकर जोर डालकर सोचेगा कि किस तरीके से मुझे आपने आपको, अपने खानदान को, अपने शहर को, अपने मोहल्ले को बचाना है। Owaisi का ये बयान ऐसे समय में आया है जब अयोध्या में Ram Mandir के उद्घाटन की तैयारी चल रही है। बाईस जनवरी को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथों भगवान रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होनी है। इस समारोह के लिए देश भर में भव्य तरीके से उत्साह मनाने की तैयारी की गई है। इस दौरान देश के सभी बड़े मंदिरों में विशेष तौर पर पूजा पाठ किया जाएगा। इस समारोह से देश के सभी लोगों को जोड़ने की तैयारी की गई है।
दूसरी खबर में बात करते हैं Goldie Brar की। दरअसल भारत सरकार ने Canada में छिपे बैठे गैंगस्टर Goldie Brar को आतंकवादी घोषित कर दिया है। उसका दुर्दांत खालिस्तानी आतंकी संगठन Babbar Khalsa इंटरनेशनल से भी लिंक निकलकर सामने आया है। मालूम हो तो पंजाब के मशहूर सिंगर Sidhu Moosewala की हत्या की जिम्मेदारी भी गोल्डी ने ही ली थी। वो भारत में कई मामलों में वांछित है और उस पर कई सारे केस चल रहे हैं। वो Canada से ही क्राइम सिंडिकेट चला रहा था और जेल में बंद गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई का करीबी सहयोगी है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Goldie Brar के खिलाफ हत्या, हत्या की कोशिश और हथियारों की तस्करी जैसे कई सारे मामले दर्ज हैं। उसके खिलाफ इंटरपोल रेड कॉर्नर नोटिस भी जारी कर दिया गया है। सितंबर महीने में Goldie Brar के ठिकानों पर पुलिस ने छापेमारी भी की थी। इसके अलावा एनआईए भी बराड़ के जुड़े लोगों के ठिकानों पर छापेमारी कर चुकी है। वो एनआईए की कार्रवाई में मुख्य निशाना रहा है और उससे जुड़े कई गैंगस्टरों को गिरफ्तार किया गया है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने गैंगस्टर सतविंदर सिंह उर्फ सतिंदरजीत सिंह उर्फ Goldie Brar को गैर कानूनी गतिविधियां रोकथाम अधिनियम UAPA 1967 के तहत आतंकवादी घोषित किया है। गृह मंत्रालय ने बताया कि Goldie Brar प्रतिबंधित खालिस्तानी संगठन Babbar Khalsa इंटरनेशनल से भी जुड़ा है, जो भारत विरोधी गतिविधियों में शामिल है। आपको बता दें कि Goldie Brar पंजाब के श्री मुक्तसर साहिब का रहने वाला है। वो साल उन्नीस सौ चौरानवे में जन्मा गोल्डी Canada के ब्रम्पटन में रहकर भारत में अपना सिंडिकेट चलाता है। वो खालिस्तानी आतंकवादियों के साथ जुड़कर भारत विरोधी काम भी कर रहा है। यही नहीं, उसी ने Canada में रहकर पंजाबी सिंगर Sidhu Moosewala की हत्या की साजिश भी रची थी और सोशल मीडिया में खुलकर इसकी जानकारी भी दी। उसे पकड़ने के लिए पंजाब पुलिस Canada तक गई थी, लेकिन उसे पकड़ा नहीं जा सका। बता दें कि कुछ दिन पहले ही गैंगस्टर लखबीर सिंह लांडा को भी गृह मंत्रालय ने आतंकी घोषित किया है। उसका भी लिंक Babbar Khalsa इंटरनेशनल से है। Goldie Brar का भी उसी से लिंक है। वो पाकिस्तान में रहने वाले आतंकी हरविंदर सिंह उर्फ रिंदा के साथ काम करता है। वहीं लांडा पर तरनतारन जिले के पुलिस स्टेशन पर आरपीसी हमले का मास्टरमाइंड होने का भी आरोप है। अगली खबर में बात दो गौ तस्करों से जुड़ी है, जहां उत्तर प्रदेश में Jalaun police ने प्रतिबंधित गौमांस की तस्करी में शामिल दो आरोपियों के खिलाफ lookout notice जारी कर दिया है। ये नोटिस न्यायालय के आदेश पर जारी किया गया है। पुलिस ने जिन दो आरोपियों के खिलाफ नोटिस जारी किया है वो विदेश भागने की फिराक में है। lookout notice जारी होने के बाद देश भर के एयरपोर्ट और बंदरगाहों पर आरोपियों के बारे में सूचना दी गई है, जिससे वो विदेश न भाग सके। आपको बता दें कि Jalaun में बीते दिन कोतवाली पुलिस ने झांसी कानपुर नेशनल हाईवे पर मौजूद टोल प्लाजा के पास एक कंटेनर को पकड़ा था। इस कंटेनर में इक्कीस किलो प्रतिबंधित गौमांस बरामद किया गया था। पुलिस ने कंटेनर चालक और मालिक को तत्काल गिरफ्तार कर लिया था। इसके बाद पुलिस ने कंटेनर चालक मनीष कुमार, उसके मालिक जनक राम वर्मा, मोहम्मद यूसुफ और जुबेर कुरैशी के खिलाफ गंभीर धाराओं में केस दर्ज किया था। कंटेनर चालक मनीष और उसके मालिक जनक राम वर्मा को जेल भी भेज दिया गया है, जबकि गौमांस की तस्करी कराने वाले मोहम्मद यूसुफ और जुबेर कुरैशी की गिरफ्तारी के लिए इनके ठिकानों पर छापेमारी की थी। हालांकि आरोपी पुलिस को चकमा देकर तब भाग निकले थे। इस दौरान पुलिस को कई अहम जानकारियां मिली थी, जिसे इसमें शामिल लोगों का नेटवर्क विदेश तक फैला है, जिसे लेकर Jalaun police ने फरार आरोपियों के खिलाफ lookout notice जारी किया है, जिससे आरोपी विदेश न भाग सके। वहीं Jalaun के पुलिस अधीक्षक डॉक्टर इरज राजा ने बताया कि चेकिंग के दौरान 21,000 किलो मांस के पैकेट एक लोड कंटेनर से पकड़े गए थे, जिसको विधि विज्ञापन प्रयोगशाला में सैंपल के लिए भेजा गया था। जांच रिपोर्ट आने के बाद ये पुष्टि हुई थी कि बरामद मांस गौवंश का था, जिसको बाद में दफन कराया गया था।
इस मामले में चालक से पूछताछ करने के बाद उसके मालिक को गिरफ्तार कर जेल भेजा गया। साथ ही पूछताछ में इस काम को अंजाम देने वाले दो अन्य लोगों को पकड़ने के लिए टीमें बनाई गई थी। जो दो आरोपी मोहम्मद यूसुफ और जुबेर कुरैशी फरार हैं, उनके संपर्क में बिहार और पश्चिम बंगाल के लोग भी शामिल हैं। इन सभी आरोपियों को मोबाइल के सीडीआर खंगालकर उनकी गिरफ्तारी की कोशिश की जा रही है। साथ ही सभी एयरपोर्ट और अन्य स्थानों पर भी इन तस्करों के बारे में सूचना दी गई है, जिससे ये विदेश ना भाग सके। आखिरी खबर में बात एक दबंग प्रधान की, जिसने बीजेपी नेता को मंच से उतारा और उसकी पिटाई की। मामला उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद का है, जहां एक दबंग गांव के प्रधान ने बीजेपी नेता के साथ मारपीट की। बताया जा रहा है कि गांव के स्कूल में विकसित भारत संकल्प यात्रा कार्यक्रम आयोजित किया गया था। इसी कार्यक्रम में बीजेपी के नेता और गांव के प्रधान का मंच पर बैठने को लेकर झगड़ा हो गया। गांव के प्रधान में इसके बाद बीजेपी नेता और उनके समर्थकों को लोगों के साथ घेर लिया और उनके साथ मारपीट की गई। हमले में बीजेपी नेता घायल हुए हैं। फिलहाल मामला दर्ज कर लिया गया है। जानकारी के मुताबिक ये पूरा मामला जिले के कुंदरकी थाना क्षेत्र के बगरुआ गांव का है। यहाँ पर सरकारी प्राथमिक स्कूल में संकल्प यात्रा के दौरान मन की बात कार्यक्रम रखा गया था। इस कार्यक्रम में लोगों को बैठने के लिए पुख्ता इंतजाम किए गए थे। मन की बात कार्यक्रम का लाइव प्रसारण देखने के लिए कुर्सी, सोफे का इंतजाम किया गया था। PM Modi ke man की बात कार्यक्रम के लाइव प्रसारण के बाद संकल्प यात्रा कार्यक्रम पर भी चर्चा होनी थी। इसी बीच जब मंच पर बीजेपी नेता जिशान बैठे और गांव प्रधान वकार यूनुस, तो गांव के प्रधान को ये बात नागवार गुजरी। उन्होंने जिशान को मंच से नीचे उतारा और कहा कि हमारे बाजू में बैठने की तुम्हारी हैसियत नहीं है। इस बात से दोनों के बीच विवाद बढ़ गया और गांव के प्रधान ने बीजेपी नेता के साथ मारपीट शुरू कर दी। जब बीजेपी कार्यकर्ता जिशान को बचाने आए तो गांव प्रधान ने लोगों के साथ उन पर भी हमला कर दिया। इस मामले में बीजेपी मंडल अध्यक्ष दिवाकर ने बताया कि
गांव में कार्यक्रम के दौरान गांव प्रधान ने बीजेपी नेता के साथ बदतमीजी की है। इस मामले में बीजेपी अल्पसंख्यक मोर्चा के जिला मंत्री जिशान घायल हुए हैं। इस पूरे मामले में उन्होंने पुलिस से शिकायत की है। पुलिस ने सुसंगत धाराओं में मामला दर्ज कर लिया है।
आपको बता दें कि इस पूरे मामले में पुलिस ने शिकायत में 9 लोगों को नामजद किया है। वहीं पुलिस अधिकारियों का कहना है कि वो जल्द ही आरोपियों को गिरफ्तार कर लेंगे। आज हमने देखा कैसे चक्रव्यूह के चक्र में Asaduddin Owaisi, आतंकी Goldie Brar, दो गौ तस्कर और एक दबंग प्रधान फंसे और उनकी पूरी पोल पट्टी खुलकर सबके सामने आ गई। चक्रव्यूह में फिलहाल के लिए इतना ही, फिर पेश होंगे सनसनीखेज खुलासों के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।